फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बनाएँगे egg bhurji करी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं चार अंडे। इन अंडों को सबसे पहले तोड़ करके अंदर का पार्ट निकाल लेते हैं हम इस तरीके से। आप बीच में से ऐसे फोड़िएगा और आराम से फूट जाता है अंडा और आराम से इसके अंदर का पार्ट पूरा अच्छे से निकल आता है। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से निकाल रही हूँ। सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं, अंडे तो सबको पसंद होते हैं, अंडे खाने में बहुत मज़ा आता है। अब यहाँ पर मैं डालूँगी वन फोर्थ टेबल स्पून नमक, इसके बाद one fourth table spoon turmeric powder, जिसे हम हल्दी पाउडर बोलते हैं, वो डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे यहाँ पर हम। इनको अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, वरना नमक कहीं ज़्यादा कहीं कम हो जाएगा, इसलिए इन्हें हमें अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद इसकी बनानी है हमें भुर्जी। यहाँ पर मैंने ले ली है एक कढ़ाई, इसमें डाला है मैंने दो टेबल स्पून ऑयल। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाता है, इसमें हम डाल देंगे अपना अंडा। यहाँ पर हमें जो गैस का फ्लेम है ना, वो हाई मीडियम रखना है। इसको चलाते रहेंगे अच्छे से, चलाते हुए इसको पकाएँगे एकदम भुर्जी स्टाइल में। अंडे की भुर्जी करी बहुत मज़ा आता है खाने में, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अंडे की तो बहुत सारी रेसिपी बनती हैं, आप egg curry बना सकते हैं, भुर्जी करी बना सकते हैं, ऑमलेट बना सकते हैं, कुछ भी बना के खाइए। अंडा तो वैसे भी बहुत अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं एक से दो मिनट हो चुके हैं और जो हमारी भुर्जी का कलर है ना, वो एकदम से पक कर के ब्राउन ब्राउन सा हो गया है। हल्का ब्राउन ही करना है हमें। अब ये बिल्कुल पक चुका है, इसे हम बाहर निकालेंगे प्लेट में, क्योंकि मैं ज़्यादा देर इसे पकाना नहीं है। यहाँ पर मैं गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दूँगी और इसको अच्छे से पका लिया है मैंने। अब इसे मैं बाहर निकाल लूँगी। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि इसमें पूरा बाहर निकाल लेती हूँ अच्छे से। मैंने उसी कढ़ाई में फिर से ऑयल डाला है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है, यहाँ पर डालेंगे हम एक तेज़पत्ता, चार लौंग और थोड़ा सा जीरा। जैसे ही ये हमारा चटकने लगेगा, इसको एक मिनट तक भूनेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे, ताकि ये जले नहीं। जैसे जीरा चटकने लगेगा, हम इसमें डाल देंगे अपनी प्याज। मैंने यहाँ पर तीन प्याज मीडियम साइज़ के लिए थे, इनको फाइनली चॉप कर लिया है मैंने। यहाँ पर डालेंगे हम अपनी प्याज। अब प्रोसेस ये है कि हमें प्याज को बहुत अच्छे से पकाना है। प्याज हमारा जितना अच्छा पका होगा, सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। यहाँ पर मैंने डाली है दो चिली, ग्रीन चिली हैं जिन्हें मैंने बीच से कट कर लिया है, डाल दिया है मैंने। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उतना। अब यहाँ पर गैस का फ्लेम हम रखेंगे मीडियम और प्याज को अच्छे से पका लेंगे। दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि हमारी प्याज है ना, उसने अपना कलर चेंज कर दिया है। अब यहाँ पर मैं डालूँगी जिंजर और गार्लिक का पेस्ट।
इसको भी हम प्याज के साथ एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। आप देख सकते हैं कि हमारी प्याज है ना, वो जो गोल्डन ब्राउन होने लगी है हल्की हल्की, इसे हमें बिल्कुल जलाना बिल्कुल भी नहीं है, बस गोल्डन ब्राउन ही करना है। हमारी प्याज एकदम से पक कर के रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पर हम डालेंगे कुछ मसाले। यहाँ पर मैंने डाला है हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून रेड चिल्ली पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है। इसके बाद इसको भी हम पका लेंगे। यहाँ पर हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। इसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे अपना टमाटर का पेस्ट। यहाँ पर मैंने तीन टमाटर लिए थे मीडियम साइज़ के, उनको मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है, वो डाला है मैंने। आप चाहें तो इसे कद्दूकस करके डाल सकते हैं, ग्रेटर से ग्रेट करके। अब हमें टमाटर को बहुत अच्छे से पकाना है। आप देख सकते हैं कि ग्रेवी का कलर कितना अच्छा है। यहाँ पर हम इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। आप देख सकते हैं कि जो हमारे टमाटर हैं उन्होंने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है आसपास से, ये पक करके रेडी हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी और अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ पर मैं एक गिलास पानी यूज़ कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से यूज़ कीजिएगा। अगर आपको पराठे या चपाती के साथ खाना है तो आप ग्रेवी गाढ़ी रखिएगा, अगर आपको राइस के साथ खाना है तो आप इसे पतला कर सकते हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाएगा, हम गैस का फ्लेम फ्लेम मीडियम रखेंगे। जैसे ही एक उबाल आ जाएगा, हम यहाँ पर अपने जो भुर्जी पकाई थी ना मैंने, वो डाल देंगे इस तरीके से। इसको अच्छे से मिलाएंगे इसमें हम और पकने देंगे। यहाँ पर हम गैस का फ्लेम हाई मीडियम रखेंगे क्योंकि हमें इसे अच्छे से पकाना है। आप देख सकते हैं कि हमारी जो भुर्जी करी है ना, वो अच्छे से पक रही है। इसे आप अपने हिसाब से पका सकते हैं, बहुत गाढ़ा बहुत पतला, जैसा आपको रखना है आप रख सकते हैं। इसे हम पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ पास से एकदम से कितनी अच्छी लग रही है देखने में, और आपको मज़ा भी बहुत आएगा खाने में। एकदम अलग तरीके से बनाई है मैंने। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो हमारी भुर्जी करी है ना, वो एकदम से बन कर के रेडी हो चुकी है। यहाँ पर मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और मैं इसे आपको सर्व करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग लग रही है देखने में, बहुत ही टेस्टी बनी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर अभी तक आप आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए थैंक यू.